नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। आपने एक कहावत तो सुनी ही होगी, घर का भेदी लंका डाहे, और कुछ वही स्थिति इन दिनों राजद सुप्रीमो Lalu Yadav के साथ है कि इस मौजूदा समय में जब लोकसभा के चुनाव हो रहे हैं तो Lalu Yadav के सामने चुनौती यह है कि उनके ही नेता उनके ही घरों में आग लगाने को आतुर हैं। और स्थिति है कि लोकसभा चुनाव के पांचवें चरण के आते आते प्रतिष्ठा की कई सीटों पर Lalu Yadav को चुनौती इसके है कि उनके बागी उनकी का खेल खराब न कर दें। दरअसल अगर आप देखें तो मौजूदा समय में जो लोकसभा के चुनाव हो रहे हैं उसमें 20 मई को Saran, Vaishali और हाजीपुर संसदीय सीटों पर चुनाव होंगे। इसके अतिरिक्त चुनाव तो मुजफ्फरपुर और मधुबनी में भी है। लेकिन हम बात करेंगे Saran, Vaishali और हाजीपुर में, जहां राजद के प्रत्याशियों को सबसे बड़ी चुनौती एनडीए के प्रत्याशियों से तो मिल ही रही है, लेकिन उससे ज़्यादा बड़ी चुनौती उन्हें है घर के भेदी लंका डाहे से, यानी कि वैसे नेताओं से जो एक दौर में राजद के साथ रहे और अब राजद के ही उम्मीदवारों का खेल खराब करने के लिए एनडीए के पक्ष में खुल करके मैदान में उतरे हुए हैं। दरअसल सबसे पहले हम बात करते हैं Saran संसदीय सीट की, जिस Saran संसदीय सीट से Lalu Yadav की लाडली बेटी रोहिणी आचार्य चुनाव मैदान में है। दरअसल अगर आप रोहिणी आचार्य को याद करेंगे तो यही वही रोहिणी आचार्य हैं जिन्होंने Lalu Yadav जब बीमार हुए तो बीमार पिता को किडनी दान और किडनी दान करने के कारण रोहिणी आचार्य एक आदर्श बेटी के तौर पे पूरे देश में जानी गई और उन्हें अब लोकसभा चुनाव में Lalu Yadav ने टिकट दे दिया है। और यहाँ उनका मुकाबला भाजपा के राजीव प्रताप रूडी से है, जो लगातार दो बार Saran से लोकसभा का चुनाव जीत चुके हैं और इस बार जीत की हैट्रिक बनाने पर वहाँ चुनाव मैदान में उतरे हैं। और साथ ही साथ राजीव प्रताप रूडी इस इलाके से चार बार के सांसद हैं। तो दिग्गज राजीव प्रताप रूडी के मुकाबले इस बार चुनाव मैदान में रोहिणी आचार्य है, लेकिन चुनौती यह है कि Lalu Yadav के समधी चंद्रिका राय यहाँ पे Lalu Yadav के लिए खेल खराब करने पर आमदा हैं। दरअसल चंद्रिका राय Lalu Yadav के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव के ससुर हैं। बाद में दरअसल जब तेज प्रताप यादव की शादी ऐश्वर्या राय से हुई थी तो उसके बाद दोनों के रिश्ते आगे चल के अलग अलग वजहों से, पारिवारिक कारणों से कुछ उसमें व्यवधान आया और चंद्रिका राय की बेटी तेज प्रताप यादव से अलग हो गई। अब स्थिति है कि चंद्रिका राय इस चुनाव में अपने ही समधी की बेटी का खेल खराब करने को तैयार हैं। वह लगातार राजीव प्रताप रूडी के लिए अलग अलग जगहों पर चुनाव मैदान में उनके लिए प्रचार करते दिख रहे हैं। यहाँ रोचक यह भी बात है कि पिछला जो लोकसभा का चुनाव हुआ था उस चुनाव में राजद ने चंद्रिका राय को ही उम्मीदवार बनाया था और चंद्रिका राय यहाँ पे लोकसभा चुनाव हार गए थे।
लेकिन पाँच साल में कई तरीके के पारिवारिक और राजनीतिक बदलावों को राजद परिवार ने झेला है, जिसमें अब चंद्रिका राय के रिश्ते Lalu Yadav से मधुर नहीं रह गए हैं। तो चंद्रिका राय अब Lalu Yadav की बेटी रोहिणी आचार्य चुनाव में हारे, इसके लिए राजीव प्रताप रूडी के समर्थन में खुल करके चुनाव मैदान में उतरे हुए हैं। यानी कि Saran में राजद का लालटेन नहीं जले, इसके लिए Lalu Yadav के समधी ही चुनाव मैदान में राजीव प्रताप रूडी के लिए उनके सारथी बनके उनको चुनाव मैदान में जिताने के लिए लगातार प्रयासरत हैं। और स्थिति केवल हाजीपुर Saran में ऐसी नहीं है, बल्कि हाजीपुर और Vaishali की भी अगर आप बात करेंगे तो वहां भी कुछ इन्हीं चुनौतियों से Lalu Yadav की पार्टी जूझ रही है। दरअसल हाजीपुर और Vaishali इन दोनों सीटों में माना जाता है कि जो मतदाताओं का एक बड़ा वर्ग है उसमें राजपूत वोटरों की बड़ी अहम भूमिका है और राजपूत वोटरों की बड़ी अहम भूमिका है, तो ऐसे में Lalu Yadav के लिए बड़ी चुनौती है कि वे तमाम राजपूतों को अपने पक्ष में गोलबंद करके रखें। लेकिन खेला यही हो रहा है, खेला यह हो रहा है कि राजद विधायक के पति ही अब Lalu Yadav के बागी होकर के राजद के उम्मीदवारों को चुनाव हराने के लिए Saran और Vaishali में ताल ठोक रहे हैं। दरअसल हम बात कर रहे हैं रामा सिंह की। रामा सिंह जो कि बीना देवी के पति हैं, बीना देवी राजद के विधायक हैं और राजद विधायक बीना देवी के पति रामा सिंह इस बार चाहते थे कि राजद उन्हें लोकसभा का टिकट दे, लेकिन रामा सिंह को टिकट नहीं मिला। और अब स्थिति है कि रामा सिंह हाजीपुर में जहां शिवचंद्र राम जो कि राजद के उम्मीदवार हैं उनकी हार सुनिश्चित करने और Vaishali में राजद उम्मीदवार मुन्ना शुक्ला की हार सुनिश्चित करने के लिए काफी दमखम भर रहे हैं और खास करके राजपूत मतदाताओं को इसके लिए गोलबंद कर रहे हैं कि वे हाजीपुर में एनडीए प्रत्याशी चिराग पासवान को वोट करें और Vaishali में ऐसा ही हो और यहाँ पे एनडीए प्रत्याशी और राजपूत जाति से आने वाली बीना देवी के पक्ष में चुनाव में मतदान करें। तो रामा सिंह की अगर हम बात करें तो रामा सिंह बाहुबली छवि के नेता हैं और रामा सिंह के ने अलग अलग समय में अलग अलग लोकसभा विधानसभा चुनाव में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, कई जीत हासिल की और इन सब के बीच रामा सिंह इस बार लोकसभा के चुनाव लड़ना चाहते थे, संसद बनना चाहते थे, लेकिन उनका सांसद बनने का जो सपना है वह सपना Lalu Yadav ने उनके सपने को एक तरीके से कहें तो कैंची चला दी और वहां पे जो Vaishali सीट है वहां से मुन्ना शुक्ला को टिकट दे दिया। मुन्ना शुक्ला भी बाहुबली छवि के नेता हैं और मुन्ना शुक्ला को टिकट दिए जाने से नाराज रामा सिंह ने अब राजद से बगावत कर दी और वे अब राजद के उम्मीदवारों को चुनाव हराने के लिए दोनों लोकसभा क्षेत्र हाजीपुर और Vaishali दोनों लोकसभा क्षेत्रों में दम भर रहे हैं। अगर आप दोनों लोकसभा क्षेत्रों में की भौगोलिक स्थिति देखेंगे तो दोनों एक दूसरे से सटे हुए लोकसभा के क्षेत्र हैं, दोनों की सीमाएं मिलती हैं, कई विधानसभा एक दूसरे के बिल्कुल निकट हैं। तो ऐसे में इस पूरे इलाके में जो रामा सिंह का अपना प्रभाव है, उस प्रभाव को अब वोटों के तौर पर गोलबंद करके राजद प्रत्याशियों की हार सुनिश्चित करने के लिए रामा सिंह यहाँ पे Lalu Yadav के लिए बड़े कंटक के तौर पे उभरे हुए हैं। अब यह देखना महत्वपूर्ण होगा कि Lalu Yadav चाहे चंद्रिका राय हों या रामा सिंह हों, इन सब की चुनौतियों से कैसे पार पाते हैं, क्योंकि Lalu Yadav के लिए सबसे बड़ी चुनौती यही है कि उन्हें एनडीए के उम्मीदवार जो हैं उनसे तो मुकाबला करना ही है, लेकिन उन्हें असली मुकाबला अपने उन खास लोगों से भी करना है जो एक दौर में राजद का लालटेन लेकर के चलते थे और अब लालटेन को ही बुझाने के लिए लगातार हाजीपुर, Vaishali और Saran लोकसभा क्षेत्रों में प्रयासरत हैं।